हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview classes में। हम कर रहे हैं अपना चैप्टर नंबर जो आपके 15 है वो आलेखों से परिचय। ये चैप्टर है ग्राफ वाला, ये 10 नंबर का है और आपकी किताब में सबसे बड़ा पार्ट यही है, ठीक है ना। अगर 10 में से 10 चाहते हैं तो ये पूरा वीडियो देख लीजिएगा, आपको मतलब कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। बाकी सारे वीडियो प्लेलिस्ट में पड़े हैं, वहाँ से आप सारे देख सकते हैं, ठीक है ना। और एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि सत्य और असत्य बताना है, ठीक है। कोई बिंदु x अक्ष निर्देशांक शून्य है, कोई बिंदु है मान लीजिए ये x अक्ष होता है ना, इस पे इसका निर्देशांक शून्य है, मतलब यहाँ पे कहीं पड़ा है, तो y अक्ष पर स्थित होगा। तो क्या ये y अक्ष पर स्थित होगा? और y है ना शून्यतर नहीं है, शून्यतर नहीं है कहने का मतलब, सॉरी शून्यतर है कहने का मतलब शून्य नहीं है, ठीक है ना। तो अगर y शून्य नहीं है, देखो x है शून्य लेकिन y शून्य नहीं है, मतलब एक दो तीन चार कुछ भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, तो ये क्या y अक्ष पर स्थित होगा? तो हाँ बिल्कुल होगा, क्योंकि देखो यहाँ जीरो जीरो होते हैं और यहाँ बच्चों एक दो तीन चार कुछ भी हो y अक्ष पर ही होगा। तो ये पहला क्या हो गया आपने, सत्य, ठीक है। दूसरा देखो, कोई बिंदु y निर्देशांक शून्य है। अच्छा अब क्या हुआ, अब बोल दिया कि ये जो आपके है ये y वाला शून्य है, इसका मतलब पॉइंट यहाँ पड़ा है y पे कहीं, और x निर्देशांक है ना पाँच है, इसका मतलब y शून्य है ना, और x पे कितना पाँच, मान लीजिए पाँच यहाँ पे, यहाँ पे बिंदु पड़ा है, तो y अक्ष पर स्थित होगा क्या? नहीं, क्योंकि y पे तो गया ही नहीं कहीं, जीरो है, और x पे गया पाँच, तो ये x अक्ष पर होगा। तो इस बात को आप कहोगे असत्य भाई, ठीक है। अगला देखो, मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो जीरो होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ठीक है ना। अगला देखो क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन है ये वाला, बिल्कुल ऑप्शन बेस्ड में पूछ सकते हैं कि निम्न में से कौन सा सही है। अब देखो कि ध्यान रखनी है, ठीक है ना, मैं समझा देता हूँ, लिखी हुई तो है ही। देखिए आपको बताना है कौन सा आलेख है जो समय और तापमान के बीच संभव है। यहाँ देखिए तो समय इधर बढ़ रहा है, तापमान इधर, ये लाइन ऐसे जा रही है, इसका मतलब समय भी बढ़ रहा है तापमान भी बढ़ रहा है, पॉसिबल है भाई। यहाँ पे तापमान कम हो रहा है और समय, समय तो क्या आगे बढ़ रहा है ना, लाइन रुकी नहीं है ना, ऐसे सीधी नहीं ना बढ़ रही है, ठीक है, ये भी पॉसिबल है। अगला देखो, अगला है कि तापमान बढ़ रहा है लेकिन समय की लाइन ना इधर गई ना पीछे तो जा ही नहीं सकती, समय कभी पीछे नहीं जाता, ये इधर आगे नहीं जा रही, मतलब एक जगह समय स्थिर हो गया है, ये पॉसिबल नहीं है। तापमान स्थिर हो सकता है लेकिन टाइम कभी नहीं रुक सकता, ठीक है ना। तो ये तीसरी वाली कंडीशन बिल्कुल इनकरेक्ट है। चौथी वाले में देखिए तापमान रुका हुआ है, समय बढ़ रहा है, बिल्कुल सही है, तापमान पंद्रह डिग्री कभी कभी पंद्रह ही रह जाता है चार पाँच घंटे, ठीक है, पैंतालीस पचपन पचास भी रह जाता है, ठीक है, लेकिन समय कभी रुक नहीं सकता, ठीक है ना। तो ये हो गया, और व्याख्या आप यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि एक कंपनी ने ना वर्षों में की गई बिक्री का आलेख है ये, आपको बताना है कि 2003 में ना बिक्री किस प्रकार की थी कंपनी की, 2003 में और 2002 में। तो पहले देखिए 2002 और 6 की बिक्री, आपने कहा 2002, ये रहा 2002, बिक्री थी 4 करोड़, ठीक है ना। तो क्या लिख दोगे 2002 में 4 करोड़ रुपए, ठीक है ना। फिर पूछा 2006 में, अगला सवाल था ना, तो 2006 में ये रहा 8 करोड़, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि 2003 और 2005 में कितनी बिक्री थी, तो ढूंढो 2003, 2003 और 2005, 2003 का ये 2003 में थी आपके देखो 6 और 8 के बीच में, मतलब 7 करोड़, ठीक है ना। और 2005 में, 2005 में थी 10 करोड़, ठीक है ना। बहुत ही आसान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा कि 2002 और वर्ष 2006 की बिक्रियों में अंतर कितना था, 2 और 6 की बिक्री में अंतर। तो आप देखिए 2 की बिक्री ये है और 6 की बिक्री ये है, 6 की तो है आपके 8 और ये है 4, इसका मतलब 4 करोड़ का अंतर है, ठीक है। क्या कहोगे, 4 करोड़ का अंतर है। किस अंतराल में बिक्रियों का यह अंतर सबसे अधिक था? अब अंतर ज़्यादा कहाँ था, तो आपने कहा ज़्यादा वाली गैप तो ये वाला लग रहा है भाई, जो कि 2004 और 2005 में गैप था सबसे ज़्यादा, जो कि कितना था, देखो इधर 6 है 4 है, मतलब 4 करोड़ का, 6 है और 10 है, 4 करोड़ का गैप, ठीक है ना। तो ये आपके आंसर है, ठीक है, यहाँ से आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि एक डाकिया किसी नगर के लिए पार्सल लेने के लिए रवाना हुआ, लेके चला। अब आपको बताना है कि पार्सल पहुंचा रहा है, साइकिल पर जा रहा है, तो उसकी दूरियां हैं, उसका आलेख दिया हुआ है। एक्स अक्ष पर समय दर्शाने के लिए क्या पैमाना प्रयोग किया गया? आपने कहा अच्छा समय दर्शाने के लिए तो बहुत ईजी है। तो समय दर्शाने के लिए देखो यहाँ 8 बजे, फिर यहाँ 9 बजे, कितना गैप लिया, कितने खाने, 1 2 3 4, इसका मतलब हुआ 4 इकाई बराबर 1 घंटा, क्योंकि भाई देखो 8 से 9 बजा रहा है लेकिन इकाई कितनी ले ली, 4, ठीक है ना। और किस पे, ये एक्स अक्ष है, ठीक है ना। तो आपने कहा 1 इकाई बराबर चार, सॉरी चार इकाई बराबर 1 घंटा। अगला है उसने पूरी यात्रा में कितना समय लिया, पूरी यात्रा करने में के लिए कितना समय लिया। आपने कहा समय, समय पूछा है ना, 8 बजे रवाना हुआ भाई, और रुक कब गया था, ये इतने बजे, ये कितने बजे देखो तो नीचे आओ, ये अपने बजे हैं ये यहाँ पे, मतलब देखो 11 और 12 के बीच में, मतलब 11:30 बजे वापस आ गया, ठीक है, मतलब पहुँच गया वहाँ पे। तो 8 से अगर 11:30 का टाइम निकाले हम तो निकलते हैं अपने 8 3 11, 3.5 घंटे। तो उसने पूरा समय कितना लिया, 3.5 घंटे टाइम लिया, ठीक है। अगला देखिए, कि व्यापारी के स्थान से नगर की दूरी कितनी है, मतलब व्यापारी जहाँ से चलना शुरू हुआ ना वहाँ से, तो यहाँ से शुरू हुआ भाई, यहाँ पर गया और दूरी तो ये पड़ी अपने पास, तो जीरो से स्टार्ट हुआ बाईस किलोमीटर गया तो दूरी कितनी होगी, बाईस हो गई, ठीक है। क्या डाक के रास्ते में कहीं रुका, विवरण दीजिए। कहीं रुका था क्या? आपने कहा साहब टाइम तो यहाँ रुका नहीं, लेकिन इसकी गति यहाँ बिल्कुल नहीं हुई, इसका मतलब ये रुका तो था। कब रुका था कि दस से साढ़े दस के बीच में ये रुका था, ठीक है। किस अंतराल में उसकी चाल सबसे अधिक थी, तो सबसे अधिक चाल तो बिल्डिंग लंबी कौन सी गई, आपने कहा ये वाले, शुरुआत में गजब तेज चला वो, ठीक है ना, फिर धीरे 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 होता गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूरा लिखा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अब आपको इसके ऊपर ड्रॉ करना है, अपने पॉइंट ड्रॉ करने हैं, ठीक है। बहुत ही आसान है ड्रॉ करना, तो पॉइंट चारों दे रखे, आपके ग्राफ बना हुआ आएगा, इधर मैंने बनाया ले आपके बना हुआ आएगा। आपसे बोला कि ए पॉइंट है ना, पहला हमेशा एक्स होता है ब्रैकेट में और फिर वाई होता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे चार है और जीरो है, आपने कहा चार एक्स है और वाई पे कहीं नहीं जाना, जीरो पहला पॉइंट। दूसरा चार और वाई पे दो चले जाओ, ये लो आगे। फिर बोला है कि चार और छः, छः पे चले जाओ, ये लो साहब छः पे आ गए हम, ठीक है। फिर चार और दो पॉइंट पाँच, ये लो चार और दो पॉइंट पाँच में आ गए बीच में, ठीक है ना। ये ग्राफ है, ठीक है। अब इसमें देखिए सरल रेखा में होगा क्या, तो आप कहोगे हाँ ये पूरा एकदम सरल रेखा में है। अब इसका भी पता करना है, इसका पता करना, देखो पॉइंट जैसा लिखा वैसा पॉइंट बना दो यहाँ पे और फिर चेक करो कि सरल रेखा आई क्या, तो आपने कहा हाँ आई सरल रेखा, ठीक है ना। अगला देखिए अपना लास्ट क्वेश्चन है इसका कि आपको बताना है कि वर्ग की भुजाएं दी हुई है, परिमाप दिया हुआ है। अब आपको इसके लिए आलेख खींचना है, तो आलेख खींचना बहुत ही आसान है, ठीक है ना। वर्ग की भुजा इधर लिख दो और इधर लिख दीजिए आप परिमाप, ठीक है ना। परिमाप देखिए गैप आपको लग रहा है चार चार का गैप है ना, तो चार छः आठ, ठीक है ना, चार छः नहीं लेंगे, चार आठ बारह सोलह बीस चौबीस ले लिया, ठीक है ना। और इधर रख देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। अब जैसा पॉइंट बोले वैसा कर दो। आपको बोला कि वर्ग की भुजा दो थी ना, उस समय परिमाप आठ था, ये लो दो और आठ हो गया साहब। अगला है कि बारह और तीन, मतलब वर्ग की भुजा रही तीन और आंसर आपके कटने वाला पॉइंट बारह, ये रहा। फिर देखो साढ़े तीन और चौदह, तो देखो तीन और चार के बीच में यहाँ पे, और ये हो गया चौदह। अगला देखिए पाँच और बीस, तो पाँच ये रहा और ये बीस, ठीक है, तो यहाँ लाइन कट जाएगी, ठीक है, ये ऐसे। फिर छः और चौबीस लास्ट वाला पॉइंट है अपना ये, ठीक है ना। इस प्रकार आपके ग्राफ बन जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।